Hi guys and welcome back to the channel दीपश्यादव एजूकेशन Welcome to the daily current affairs discussion तो guys आज की तारीख से जितने भी most important current affairs बनेंगे उन सबी current affairs को हम यहाँ पर detail में discuss करेंगे ये वीडियो UPSC और state PSE के point of view से बहुत जादा important होता है तो चलो शुबारम करते हैं और start करेंगे आज के छोटे से motivation के साथ में आज का motivation क्या बूलता है मुश्किल कोई आ जाए तो डरने से क्या होगा जीने की तरकीब निकालो मर जाने से क्या होगा directly यहाँ पर यह भी एक fact है जो की life के ओपर implement होता है current time पे बहुत सारी मुश्किले आती रहती है अब होता क्या बहुत सारी लोग उस मिश्कोले में फसे रहते हैं उसे बाहर निकलना ही नहीं चाते हैं लेकिन करना क्या यार ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है परिशान नहीं होना है चीजे जो life के अंदर उपर नीचे होती रहती है और सबसे important बात अगर मुश्किले life में नहीं आएंगी तो सबसे बड़ी बात क्यार life जीने में मज़ा नहीं रहेगा मुश्किले आएंगी उससे निप्टो उससे आगे बढ़ो करेंट टाइम पे काफी से रहे लो के मेरे पास messages आते Instagram पे मैं job कर रहा हूँ या job कर रही हूँ तो UPSC preparation में मैं इतना time नहीं दे पाता या दे पाती पूरे दिन job में लग जाता है फिर शाम को मुझे 4 घंटे मिल पाते हैं मुझे 3 घंटे मिल पाते हैं चार घंटे मिल रहे हैं बहुत है चार घंटे पढ़ो बिल्कुल concentration के साथ में बिल्कुल focused हो कर जितना भी पढ़ा है उसको ऐसे पढ़ लो कि हाँ मैं कभी भूलने वाला नहीं हूँ फिर उसके आद में आपको एक दिन Sunday में टाइम मिल रहा है उसको महाँ पर revise कर लो तो ऐसी छोड़ी छोड़ी परिशानिया आती रहनी है लेकिन करना क्या उसकी तरकीब निकालो न क्या solution है उसका उसमें फसे मत रहो ऐसी बहुत सरे messages अभी भी आते हैं कि जर prelims में अब की बार मेरा clear नहीं हुआ था काफी सरे messages मेरे receive करें और अभी भी receive करता हूँ कि इस अब की बार का prelims वेरा रह गया है मेरे तीन attempt बचा है मैं next year का attempt नहीं देना चाहता मैं अभी दो साल rest करना चाहता हूँ यार ऐसा क्यों तो ऐसी परिशानिया आती रहती हैं मैं तो सिदा सिदा यापर उनको बोला यार next year के लिए prepare करो और आप तो जो है और लोगों से और ज़दा strong है क्यों क्योंकि आपने पहले एक साल की preparation कर रखी है दो साल की preparation कर रखी है आपने दो prelims दे रखे हैं तीसरे के लिए ready हो रहे हो और ज़दा अच्छे से काम कर पाओगे सभी लोगों से काफी आगे होंगे काफी कुछ सीख चूके हो life के अंदर तो फिर यहाँ पर इसको मुश्किल की तरह देखी क्यो रहे हो परिशानी की तरह देखी क्यो रहे हो तो एक solution यहाँ पर निकाला जा सकता है हर एक परिशानी का उससे हम लोग निकल सकते हैं लेकिन काफी लोग हैं जो कि उसमें उलजे रहते हैं उनको निकलने की ज़रूरत है तो एर कोई भी परिशानी आए डरो मत उसका solution निकालो शांती से बैटो बहुत सरे घवरा जाते हैं नहीं शांती से बैटो जितना शांत बन रहेगा उतने अराम से आप उस मुश्किल से निपट पाओगे और आप लोग UPSC आस्परेंटो तैयारी बहुत लंबी है बहुत लंबा गोल है एक साल डेर साल की यहां पर preparation करनी है तो फिर परेशानियतों आएंगी और challenges के वेना live जीने का कोई मज़ा भी नहीं है याद रखना इस बात को आगया आते हैं देखो यार इस lecture का जो PDF है वो आपको टेलिग्राम पर मिल जाता है आप कैसे लेना है नीचे description box में PDF लिंक के नाम से एक लिंक दिया या है जैसी आप उस पे click करोगे ये टेलिग्राम चनल था को आप पहुँच जाओगे गर इस तरीके से टेलिग्राम चनल नहीं मलता है तो एक और बहुत simple तरीका है डिरेक्टली टेलिग्राम आप को डाउनलोड करना सर्च बॉक्स में टाइप करना दीपक यादव एजूकेशन आपको ये मेरा चनल मिलेगा यहां से आप लोग इस लेक्चर के PDF को डाउनलोड कर पाओगे साधी साथ में अगर आप लोग मुसे personally connect करना चाहते हो तो Instagram पे connect कर सकते हो दीपक यादव एजूकेशन ये मेरी ID है जैसे आप लोग टाइप करोगे आपको profile मिल जाएगा वहाँ पे 7000 प्लस followers हैं वहाँ पे जाकर आप लोग भी connect करकर अपनी queries को मेरे साथ में discuss कर सकते हो start करेंगे lecture को आज का article number 1 और very very important article ये article mains के लिए काफी important होने वाला है mains के लिए काफी सरे points आप इस particular article से निकाल सकते हो street vendors के बारे में चर्चा की जा रही है यानि कि जो सडकों पर आप देख पाओगे इस प्रकार से ठेले लगाते हैं food path पर यहाँ पर अपनी shop लगा लेते हैं वो हमारे street vendors कलाते हैं जो कि यहाँ पर जगा से एक जगा से दूसरी जगा पर जाकर अपने समान को बेचते हैं तो यह article PIB के अंदर cover किया यह है Ministry of Housing and Urban Affairs ने एक statement जारी किया है एक basically यहाँ पर जो ministry है ना इन्होंने एक meeting को address किया और वो meeting कौन सी है वो है नासवी की meeting यह National Association of Street Wenders of India जो कि street vendors के लिए work करता है इस meeting को यहाँ पर देखा गया है यह छटी meeting थी इस meeting को address किया गया और इस meeting के अंदर काफी सारी बाते देखने को मिली है street vendors को लेकर वही चीज़े हम लोग discuss करेंगे तो एक meeting हुई है बस खाली इतना ध्यान एकना यह तो current issue हो गया अब मैं आपको कुछ important points प्रोवाइट करवाने वाला हूँ regarding street vendor उससे पहले जान लेते हैं इस article को आप अपने syllabus में कहां से link कर पाऊगे GS paper 2 और 3 के अंदर यह आपके लिए काफिया तक relevant होगा GS paper 2 के अंदर एक topic आता है government policies interventions का GS paper 3 के अंदर inclusive growth का topic भी आता है ठीक है ना तो street vendors पहली बात तो आप लोग समझ गए अब भी भी नहीं समझे हो कुछ लिखना है इसके बारे में तो definition यह simple सी लिखी भी है street vendor basically एक person है जो कि यहाँ पे public वाले area में या कोई private area है वहाँ पे जगे एक जगे से दूसी जगे पर जाकर अपने समान को बेच रहे हैं कोई भी इनकी permanent shop नहीं है कोई भी permanent build structure नहीं है बस एक जगा से ready को उठाया दूसी जगा पर ready को लगा दिया वो हमारे street vendors के लाते हैं तो यह basically मतलब आप कह सकते हो पुरा का पुरा इनका mobile structure देखने को मल जा जैसे mobile को हम लोग जे में रखके एक जगा से दूसी जगा पर जा सकते हैं वैसे ही आपको यहाँ पर यह mobile structure देखने को मलता है street vendors का clear हुआ simple सी बात है आप बात करते है street vendors को लेकर इंडिया का क्या statistics है बहुत अच्छा data है यह अपने पास में थोड़ा सा लिख कर रखना यह क्या बोलता है देखो street vendors की जो संख्या है ना पिछले कुछ टाइम से दुनिया भर में लगातर बढ़ती जा रही है especially developing countries के अदर यहाँ पर ING लिखा है एक होता है developed country और एक होता है developing country अच्छा इसके बारे मैंने काफी बर बताया चलो आज आप लोग इसके बारे में clear करू नीचे comment section में कि developed versus developing country के बीच में क्या difference होता है तो जैसे यहाँ पर developing country है ना इन country के अंदर street vendors के नमबर लगातर बढ़ रहे हैं और कौन-कौन से रिया में Asia हो गया Latin America और African वाले region में increase होते वे नजर आएंगे बताया यह गया कि लगबग 49.48 lakh के आसपास जो street vendors वो इंडिया के अंदर देखने को मिले हैं यह जो कि identify करे गए हैं इससे ही बहुत जादे होंगे बढ़ यहाँ पर आप अप्रॉक्स कर सकते हो 50 लाग के आसपास street vendors भारत के अंदर identify करे गए हैं अब यहाँ पे यह तो पूरे इंडिया का डेटा है अच्छा इसको हम लोग इस डेटा को अगर तोड़ें और अगर हम यह पता लगाना चाहें कि भारत में कौन से राजे में सबसाद़ street vendors है तो उसमें आता है उत्रप्रदेश उत्रप्रदेश के अंदर maximum 8.49 लेक के आसपास street vendors है उत्रप्रदेश के बाद में मध्यप्रदेश आता है 7.4 लेक के साथ में देन डेली आता है डेली के अंदर 72,457 street vendors है ठीक है ना और सबसे important बात ये नीचे वाली line जो है इसको याद रखना सिक्केम के अंदर एक भी street vendor identify नहीं किया गया है clear हो गया तो ये static stricts बहुत important है अच्छा अब हम लोग थोड़ा सा लोग के rights के बारे में बात करते है या फिर जैसे हम लोग street vendor के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो vendor से संबंदित हमारे संभिधान में क्या क्या provisions है हमारे संभिधान में constitution के अंदर बहुत सरे rights दे रख है आपको बता होगा article 12 से लेकर 35 दगिया क्या है ये सारे के सारे fundamental rights है सभी लोग को यहाँ पर provided हैं जो कि हमारे संभिधान देता है और इसी fundamental right में article 19, clause 1 sub clause G को जब आप लोग देखते हो ना तो basically यहाँ पर बात करता है कि हर एक Indian citizen के पास में fundamental right है कि वो कोई साभी profession practice कर सकता है कोई साभी काम कर सकता है कोई साभी occupation कर सकता है व्यापार कर सकता है business कर सकता है कुछ भी कर सकता है तो basically यहाँ पर right to trade का हमें हख मिलता है article 19, clause 1, sub clause G के अंदर equality before law अब article 14 जब आप लोग देखते हो तो basically हमारे fundamental right में यह सबसे पहला article आता है जो कि equality के बारे में बरत करता है जो कि article 14 है article 14 में आप जब देखोगे details जाओगे तो clause 1 है और clause 2 है तो clause 1 बात करता है equality before law के बारे में और clause 2 बात करता है equal protection of laws के बारे में तो काफी सारे लोगों को इस पे बहुत ज़्यादे confusion रहता है कि सर यह है क्या चलो आज में बहुत simple से शब्दों में आप लोगों को बताता हूं कि equality before law का मतलब क्या है देखो equality before law को आप लोग समझने के लिए एक तरकी याद रख सकते हो equality before law के अदर बोला जाता है prohibition of unequal treatment यानि कि यह जो equality law है equality before law है यह क्या करता है यह prohibit करता है रोक लगाता है unequal treatment पर अब इसका मतलब क्या है मैं आपको समझाता हूं देखो कानून के सामने सभी लोग equal है law के सामने सभी लोग equal है चाए वो rich हो चाए वो poor हो चाए वो lawyer हो चाए वो कोई साइ profession में हो सभी लोग कानून के सामने बरावर हैं सभी को यहाँ पर उस कानून से treat किया जाएगा तो equality before law यानि कानून के सामने सब बरावर है यहाँ पर unequal treatment को prohibit किया जाएगा, ऐसा निया कि अमीर बच जाएगा, गरीब रह जाएगा, यह unequal treatment हुआ, ठीक है न, तो basically जो unequal treatment है न, इसको रोका जाता है, equality before law के अंदर, तो यहाँ पर article 14 का यह clause 1 है, अब clause 2 को जब आप लोग दिखते हो न, तो यह बात करता है, equal protection of laws, अब equal protection of laws के अंदर के सामने सबी लोग equal है, लेकिन equal protection of laws के अंदर बात यह होती है, कि मालो कोई व्यक्ती है, यह दो particular group है, दोनों में काफी difference है, तो दोनों के हिसाब से, अलग-लग हिसाब से classification किया जाएगा, मतलब, अब suppose करो, एक बच्चा है 10 साल का, और एक बच्चा है 15 साल का, ठीक है न, एक बच्चा 10 साल का, एक बच्चा 15 साल का है, दोनों को अलग तरीक से treat करोगे न, जैसे मालों यहाँ पर चलो education देरो दोनों को, लेकिन दोनों की classes अलग-लग रहेंगी, बड़ा है बड़ी class में होगा, या फिर आप कर सकतो दोनों की भूख अलग-लग होंगी, तो इस प् का बच्चा, जो है, suppose यहाँ पर 5th class में है, तो दोनों की classes अलग है न, दोनों के question पर भी अलग होंगे, ऐसा थोड़ी ना है, कि आप लोग यहाँ पर 10th वाली class को और 5th वाले class को भी यहाँ पर एक जैसा question पर बढ़ दोगे, तो अब्विस से बाज है, 10th वाला solve कर लेगा 5th वाले solve कर पाएगा, चैसर न, नहीं कर पाएगा, तो यहाँ पर चाहिए, equal protection of law चाहिए, इसके इसथाफ से इसके लिए कानून अलग होगा, और इसके इसके इसक अании कानून अलग होगा, तो हर एक हिसाफ से कानून अलग होगा, तो classification के बारे है कि इह बात करता है, यह equal protection of laws ठीके न, तो equality before law और equal protection of law, I hope आप लोग समझ गए होंगे तो basically यह article 14 के अंदर mention है तो सभी लोग को यहाँ पर इसका हक मिलता है और यह हमारे street vendors के उपर भी apply होता है, क्योंकि हम लोग यहाँ पर street vendors की बात कर रहे है तीसरा आता है, social justice तो जो हमारा preamble है Indian constitution का, preamble के अंदर mention है कि जो इंडिया है वो एक sovereign, socialist और secular democratic republic है, तो यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, जो हमारे citizens है उनके लिए justice, उसके बाद यहाँ पर जो social, economic और political, overall यहाँ पर सब कुछ development करना चाहिए, एक equality होनी चाहिए, तो मतलब सभी लोग equally तरीके से रहें, सभी लोग को justice मिले, ठीक है, सभी लोग को यहाँ पर equality of status मिले, equal opportunity मिले तो यह चीज़ हमारा preamble बोलता है तो basically यह चीज़ भी यहाँ पर street vendors के ओपर apply होती है street vendors को लिकर क्या क्या laws है, यह सभी को पर laws apply होते हैं, तो यह laws आप धिहान में रख सकते हो right to trade, equality before law और social justice clear हुआ, आगया आते हैं अब यह DPSP भी आपको देखने को मिलेंगे, इस पर जाता जोर नहीं देंगे, क्योंकि अलड़ी काफी जोर देदिया यह quality का लग से lecture है, हम लोग यहाँ पर detail से लगे पड़े हैं, तो यहाँ पर आप देख पाऊगे, मैं आपको बता रहूं कि हाँ, street vendors के पास क्या-क्या laws, क्या-क्या, यहाँ पर हक देखने को मिलता है, तो यह सारे rights है, सभी लोग के पास हमें, ऐसी DPSP के अंदर भी काफी सार rights है, DPSP, जो कि हमारे fundamental rights के बाद में start होता है, ठीके न, तो article 38 clause 1, यह basically बात करता है, सभी लोग का कल्याण किया जाए, article 38 clause 2 बात करता है, inequality को कम किया जाए, article 39 clause A बात करता है, सभी लोग को यहाँ पर right to an adequate means of livelihood दिया जाए, सभी के पास में हग इस चीज़ का, फिर article 41 बात करता है, right to work के बारे में, सभी लोग के पास में आपे काम करने का हग है, तो यह कुछ DPSPs हैं, अब यहाँ बहुत short form में दिया गया है, इसका बहुत in-depth analysis किया जाना चाहिए, फिलाल अब यहाँ पर सिर्फ हम लोग उपर से पढ़ें टॉपिक को, तो इसके बारे में आपको सिर्फ एक आइडिया दे रहा हूँ, इसके बारे में quality के अंदर आप लोग पढ़ोगे ही पढ़ोगे, है ना, इसको उपढ़े भी ना जा भी ने सकते हैं exam में, काफी सारे questions बनते हैं, चलो आगया आता हैं, तो basically कहने की बात है, यहाँ पर जो street vendors उनके पास में यह सारे laws देखने को मिल जाते हैं, street vendors कौन होते हैं, यह आप लोग ने समझ लिया, street vendors की संख्या कहां कापर है, वो भी आप लोग ने समझ लिया, अब बात करते हैं, जो street vendors से हैं, वो लगातर increase हो रहा हैं, सबसे पहली बात, यहाँ पर आप देखोगे न, कि लोगों को अच्छा खासा, जो रोजगार है, वो नहीं मिल पा रहा है, गरीबी काफी जादा हो रही है, तो इसकी वेज़े से, जो street vendors से वो लगातर increase हो रहा है, ठीक है न, अब कुछ लोग ऐसे जिनके पास में कोई skill नहीं है, education नहीं है, तो वो basically इस particular sector के अंदर घुज जाते हैं, उनको भी एक रोजगार सही है, obvious की बाते के खाने के लिए रोटी चाहिए, तो basically ऐसे informal sector के अंदर आ जाते हैं, तो इसकी वज़े से जो यहाँ पर street vendors है, इनके अंदर एक बड़ावा देखने को मिल रहा है, दूसरा यहाँ पर आप लोग देखोगे, काफी सरे लोग की job चली गई है, ठीके ना, काफी सरे लोग यहाँ पर कुछ काम नहीं कर पा रहे हैं, दूसरी जगर पर job नहीं मिल पा रही है, ठीके ना, या फिर कहीं पर काम करें तो बहुत कम पैसा मिल पा रहा है, तो बहुत सरी problem हो रही है, तो इसकी वज़े से भी यहाँ पर उनको survive करने के लिए, जीने के लिए, कुछ तो अचाही है, तो वो informal sector के अंदर आ जाते हैं, मतलब मजबूरी हो जाते हैं कि यहाँ informal sector के अंदर उनको घुसना पड़े, क्योंकि अपना पेट पालना है, अपने घरवालों को पालना है, तो यह चीज़े देखने को मिल रहे हैं, तो street vendors इस प्रकार से लगातार बढ़ रहे हैं, अब street vendors क्या-क्या challenges, क्या-क्या परिशानियां face कर रहे हैं भारत के अंदर, सबसे बड़ी परिशानी है lack of space, उनको proper जगा नहीं मिलती है, यानि कि आपने देखा होगा बड़ी बड़ी जगा पर जो फड़ पर लगा लेते हैं, इस परकार से दुकाने लगा ली जाती हैं, रेडियां लगा ली जाती हैं, तो जो space है ना, वहापर काफी कमी space की current time पर, क्योंकि आज के time पर कुछ plan वगरा ready किया जा रहा है, कि हम लोग कोई भी proper space नहीं देंगे, vendors को, hawkers को, ठीक है इनको proper space नहीं दिया जाएगा, तो जगह इनको मिलने ही पाती है, जिसकी वेसे लोग काफिया तक परिशान भी रहते हैं, यह कहाँ पर लगाया जाए, अगर एक जगह मिली है, लंबे समय तक लगाया, तो फिर बाद में उनको हटा दिया जाता है, वहाँ से फिर दूसरी जगह पर जाना पड़ता है, वहाँ पर settle करना पड़ता है, एक जगह अच्छे से नहोंने settle किया, वहाँ पर काम बन गया, लोग आ रहे थे, जान रहे थे, अच्छे खासे, वहाँ से अटा दिया गया, फिर दूसरी जगह पर जाकर settle करना पड़ेगा, वहाँ पर कुछ टाइम रुक कर, अपने सही से लोगों के साथ में बाचीत बढ़ानी पड़ेगी, इनकी वज़ा से यहाँ पर street vendors का exploitation और extortion हो रहा है, extortion मतलब यहाँ पर जबर्दसी वसूली की जाती हैं लोगों से, street vendors को फाल तुमें इतना परिशान किया जा रहा है, ठीके ना, Harris किया जा रहा है, तो यह problem आ रही है, ठीके ना, कभी न कभी कोई न कोई बोड़ी आ जाती है, कि भाई कभी district को और municipal को और administration आ गया, कि भाई इस जगह से यह हटाओ, कभी कोई और team आ गया इस जगह से हटाओ, नहीं हटाया तो कुछ पैसा ले लिया, corruption तो चलता ही है, वो तो यहाँ पर चली रहा है, तो आप देखोगे, extortion racket भी आता है, जो कि हफता वगर भी मांगते हैं से, यह भी बहुत बड़ी problem है, और बहुत सारी जगह पर ऐसे देखने को मलता है, इनको हटाया जाता है, तो वहाँ से भी कुछ पैसा लिया जाता है, फिर दूसरी body आई, दूसरी body भी ऐसे करती है, तीसरी body आई, तीसरी body भी ऐसे करती है, तो ऐसे अलग-लग body से, जो कि यहाँ पर इनको परिशान करती रहती है, तो street vendors को लेकर, यह सारी problems नजर आती है, आज के time पर हमारे country में, यह कुछ important data था, तो मतलब इसमें कोई लिखने वाली बात नहीं है, इतना तो आप लोग हमेशा याद रखोगे, कोई भी question आता है मेंस में, तो आराम से solve कर पाऊगे, अब street vendors को लेकर, सरकार initiatives क्या क्या है, सरकार क्या कर रही है, तो यहाँ पर एक है स्वनिधी scheme, स्वनिधी scheme को launch किया था, ताकि हम लोग 50 लाख street vendors को फाइदा पहुंचा सकें, 50 लाख street vendors को support कर सकें, जो खासकर शेर वाले अरिया हैं, गाउं वाले अरिया हैं, उन सभी areas में, ठीक है न, इस स्वनिधी scheme का major purposes का उदेश है, जो digital transaction है वो बढ़ाया जाए, digitally यहाँ पर transaction किया जाए, यह इसका focus था, फिर दूसरा particular scheme यहाँ पर सरकार ने चलाया, वो है National Association of Street Vendors of India, NASVी जिसको बोलता है, NASVी बिसिकली एक organization है, जो की बात करती है street vendors के rights के बारे में, इनके हग को protect करने के बारे में चर्चा करती है, तो NASVी क्या है, याद रखना, फिर तीसरा यहाँ पर, इंडिया के अंदर खोद एक act देखने को मिलेगा, street vendors को लेकर, कौन सा act है, street vendors protection of livelihood and regulation of street vending act 2014 2014 का act है, जो की बात करता है street vendors को protection देने के लिए, उनके rights को protect करने के लिए बात करता है, तो इसने यहाँ पर street vendor की definition भी दे रखिया, जो की मैंने starting में आपको समझा दी है, तो इनके rights के बारे में, protection देने के बारे में चर्चा करता है, यह article आपको देखने को, यह act देखने को मिल जाता है, तो street vendors को लेकर यह कुछ government initiatives आ जाता है, clear हुआ, तो यह था पूरा article, आते हैं अगले article पर, next important news, यहाँ पर बात की गई है climate finance के बारे में, तो climate finance क्या होता है, आउग cover करता है, तो हुआ क्या है, पहले article को देखो, Indian Express का article है, यहाँ पर COP26 के जो chief है, और कैसे काम करता है, यह सारी चीज़े बहुत important है, इस particular article को आप लोग GS paper 3 से relate कर पाऊगे, सलेबस के अंदर हमारे पास topic है, environment pollution and degradation का, issue क्या है, इसको समझते हैं, यह मुद्धा क्या है, तो UNFCCC, अब इसकी full form क्या है, तो वह है United Nation Framework Convention on Climate Change, इसको हम लोग बोलता है UNFCCC, तो इसके जो president है, अलोग शर्मा, यह India visit करें, और आकर उनने काफ ती सरह discussion किया, कि भारत ने कुछ commitment किया है, भारत ने यहाँ पर एक target रखा है, कि 2023 तक हमारा एक target है, कि हम लोग 100 billion dollars का climate finance को achieve करेंगे, तो उसको लेकर यहाँ पर discussion किया गया है, ठीक है न, अब यह climate finance को achieve कैसे क्या जाएगा, इसको समझने से पहले, आप यह समझो कि climate finance होता क्या है, देखो यहाँ पर आज के टाइम पर क्या हो रहा है न, climate change एक बहुत बड़ी problem है, climate change मतलब जो regular basis पर temperature increase हो रहा है, गर्मी लगातार बढ़ रही है, यह अपने आप में अभी तक की सबसे biggest problem देखने को मिल जाती है, तो यहाँ पर बोला गया, कि जो climate change है, यह basically इसको tackle करने के लिए, कुछ fund चाहिए, कुछ पैसा चाहिए, investment चाहिए, ताकि जो countries है, वो अच्छी अच्छी technologies को adopt करें, और जिसकी वज़ा से pollution हो रहा है, production हो रहा है, और pollution की वज़ा से climate change बढ़ रहा है, इस pollution को रोका जा सके, ठीक है ना, तो basically climate finance क्या है, यह refer करता है local, national, या फिर transnational financing को, यह पैसा दिया जाता है, public, private, alternative sources है, पैसा आता है, और इस पैसे का काम यह होता है, कि हम लोग pollution को रोक सके हैं, और climate change को रोक रहे हैं, जो climate change हो रहा है, temperature लगातार increase हो रहा है, इसको control किया जा सके, तो पैसा खर्द लाएगा, environment के उपर, उसको climate finance बोलते हैं, अब देखो यहाँ पे जो यह UNFCCC है, एक body यह हो गई, Kyoto Protocol हो गया, और Paris Agreement हो गया, यह अलग-अलग बड़े-बड़े agreements हैं, जो इसकी बहुत चर्चा होती है, यह तीनो environment को लेकर बात करते हैं, कि environment को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो यहाँ पे इस particular चीज़ के अंदर बोला यह जा रहा है, कि इन तीनों की तीनों जो bodies हैं, इन से बोला गया है कि आप भी participate करोगे, और आप पैसा प्रोवाइट करवाओगे, और यह पैसा कहां से प्रोवाइट करवाएंगे, यहाँ पे देखो सबसे बड़ी बात इन बोला यह गया है, यह जो UNFCCC, Kyoto Protocol है और Paris Agreement है, इन्होंने बोला है कि जो developed countries है वो पैसा देंगी developing countries को, अब इसका मतलब क्या इसको समझने, इसको थोड़ा समझने के लिए एक wider respect चाहिए, देखो developed countries वो हैं जो कि विक्सित हो चुकी है, जिनके यहाँ पर विकास हो चुका है, लास्ट में ED लगाए, और developing countries वो हैं जो कि यहाँ पर विकास में चल रहे हैं, मतलब जहाँ पर हम लोग development लगातार basis पर चल रहा है, काम चल रहा है, हम लोग यहाँ पर developed बनने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो basically वो developing country है, अब देखो एक important बात आपको यहाँ पर बता चलनी चाहिए, वो यह है कि जो developed country है, यह कैसे विक्सित हो पाई है, इसके पीछे का reason है, भाई बहुत सारी industries वगरा लगा दी है, अब industries लगा दी है, सर बहुत सारा pollution क्या है, बहुत सारा climate change हुआ है, temperature increase हुआ है, तो आज का time पर जो climate change वाली condition है न, उसके पिछे का एक बहुत बड़ा कारण developed countries है, USA, European country, UK, इस सब यहाँ पर developed country है, बहुत pollution किया है, उन्होंने अपने time पर दबा कर, ठीक है न, और इतना pollution किया है कि current time पर situation बहुत खराब हो जोगी है, और developing country जहाँ पर industries वगरा regular basis पर लग रही है, pollution regular basis पर हो रहा है आज के time पर developing countries के side से, हलाकि यह भी कर रही है pollution, लेकिन developing country के अंदर और ही बहुत सरा pollution हो रहा है, तो आज के time पर क्या हो रहा है, अगर हम लोग साल 2022 की बात करें, तो developing countries बहुत सरा production कर रही है, और इस production को देखते वे, यह developed countries क्या कर रही है, यह यहाँ पर हमें परिशान कर रही है, developing countries को परिशान कर रही है, कि आप बहुत सरा pollution कर रहे हो, आप अपने country के economic activities को रोको, industries को रोको, तो developing country का कहना है, ठीक है हम रोक देंगे, पहले ही बताओ, हम लोग अगर developed बनना चाहते, तो इसकी तो जरुरत पड़ेगी ना, अगर रोकेंगे तो इससे हमें बहुत नुकसान होगा, तो developed country बोली नहीं बहुत pollution हो रहा है, रोकना पड़ेगा, तो हमने बोला ठीक है चलो रोक देंगे, लेकिन रोकने के लिए थोड़ा time लगेगा, और time के साथ पैसा लगेगा, पैसा कौन देगा, जो investment है वो भी लगेगा, आज के time पर कोईले की factory चल लएए, कोईला जला कर बिजली बन रही है, हमें renewable energy लगानी होगी, कोईला खतम करना होगा, renewable energy को set up करने के लिए पैसा जाहिए, और हमारी सरकार अगर इस पर उपर पैसा खर्चने लगेगी, तो कहां से development होगा, कहां से लोगों के उपर पैसा खर्च जाएगा, जो बाकी सारे काम चलने हैं, देश के अंदर वो किसे चलेंगे, तो हमें पैसा दो, हम काम करेंगे अपनी तरफ, तो वही बैसिकली यहाँ पर climate finance, और इसको लेकर मांग की जाती हैं, जो developed countries हैं, वो बैसिकली यहाँ पर पैसा प्रोवाइट करवाएं, developing country को, ताकि developing country को एक support मिले, और वो यहाँ पर इस pollutions को tackle कर पाएं, आई हूप आपको बहुत अच्छे से, यह पूरा मुद्ध समझ में आ चुका है, ठीक है ना, तो इसका importance में आपको समझा दिया है, climate finance, basically बहुत ज़्यादा जरूरी है, अगर हमें आज के time पर pollution को रोकना है, emission को रोकना है तो, एक important step है, और इसकी वज़ा से हम काफी कुछ change कर सकते हैं, 2009 में, जो UNFCCC है, COP26 की, COP15 की meeting होती है, Conference of Parties 15 की meeting होती है, पंदरवी meeting होती है, Copenhagen में, यहाँ पे focus किया गया था कि 2020 तक, हम लोग यहाँ पे 100 billion डॉलर तक का एक target अचीव कर पाएंगे, एक target रखा जा था, लेकिन यहाँ पे अचीव नहीं कर पाया, अदरवाइस, उन्होंने खूब अपने टाइम पे pollution किया, और आज के टाइम पे developing country pollution कर रही है, तो उससे यहाँ पर इनको काफ़ी सरी problems हो रही है, देखो, अब्वियस सी बात है, pollution एक बहुत बड़ी problem है, लेकिन अब्वियस सी बात है, अब इंडिया के खुद के भी काफ़ी सरी इनिशेटिफ से, जो कि climate finance को लेकर काम करते हैं, कौन कों से इनिशेटिफ हैं, जैसे एक है NAFCC, यानि National Adaptation Fund for Climate Change, इस particular fund को established कर गया था, 2015 में, ताकि हम लोग climate change को tackle कर सके, तो वही simple सी बात है, environment में, जितनी particular bodies हैं, उन सब का major काम है, climate change को tackle किया जा सके, ठीक है न, तो इंडिया के अंदर जो adverse effects पढ़ रहे हैं, climate change को रोका जा सके, इसके लिए यहाँ पर इस initiative को चलाए गया, दूसरा initiative यहाँ पर, इंडिया के अंदर चलाए गया, वो है National Clean Energy Fund, यह जो fund इसको create किया गया, ताकि हम लोग clean energy को promote कर सकें, ठीक है न, जो koila वगरा इसको रोके clean energy को बढ़ावा मिले, ठीक है तो यह चीज़ आपको देखने को मिल जाती है, फिर तीसरा आपको एक initiative देखने को मिलेगा, भारत का वो है National Adaptation Fund, इस fund को establish क्या गया था, 2014 में, कुछ fund लगबग 100 क्रोड रुपे हैं, यह जो fund था, इसका aim था कि हम लोग यहाँ पर यह पैसा अविलेबल करवाएंगे, ताकि जो pollution है, या फिर जो हमारे environment के अंदर climate change है, उसको tackle किया जा सके, इस fund को operate कौन कर रहा है, इसको operate क्या जा रहा है, Ministry of Environment, Forest and Climate Change के थूँ, ठीके न, तो यह कुछ भारती इनिशेटिव से इसके बारे में, अभी हमने discussion किया है, तो यह इंडिया की इनिशेटिव से climate finance को लेकर, climate finance क्या है, यह मैं आपको बता दिया, क्या problem है climate finance को लेकर, और वो भी आप समझ चुके हो, आगे आते हैं next important news के उपर, अगली important news वाकई में बहुत important है, इसको आप लोग GS paper to international relations से रिलेट कर पाऊगे, चाइना पाकिसान economic corridor को हम लोग पढ़ने वाल है, पुरा इतिहास, present, future क्या है, वो सब कुछ यहाँ पर discuss करेंगे, तो news क्या है, Indian Express की news है, देखो यहाँ पर क्या हुआ है, कि चाइना और पाकिस्तान, दोनोंने हाथ मिला तो को बहले सी बोदोन साथ में है, पाकिस्तान यहाँ पर गुलाम बना पड़ा है चाइना का, अब्यसी बात हैं तो सारा पैसर ले रखा है, तो चाइना जैसे जैसे बोलेगा, पाकिस्तान को वैसा वैसा करता रहेगा, इस आर्टिकल को GSP बटू से रिलेट कर पाऊँगे, सिलिबस में हमारे पास टॉपिक है, इंडिया और इट्स नेबर हुड का, आउ समझते हैं चाइना पाकिस्तान एकनोमिक कॉरोडोर, इशू क्या है, पाकिस्तान और चाइना दोनों ने मिलकर डिसाइड किया, कि हम धर्ड कंट्री को इंक्लिूड करने वाले हैं, अपने मल्टी बिलियान डॉलर प्रोजेक्ट सी पैक के अंदर, नहीं समझ माया, आउ समझो, देखो यह है यहाँ पर, चाइना पाकिस्तान एकनोमिक कॉरोडोर, कहाँ पर हैं, देखो यहाँ पर, यह हुआ इंडिया, हमारा महान भारत, और इधर यहाँ पर आपको पाकिस्तान देखने को मिलेगा, उपर, चाइना, अब इधर, यह जो है, यह है, गौदर पोर्ट, ठीके न, इस पोर्ट को किसने डेवलप किया है, इस पोर्ट को डेवलप किया है, चाइना ने, और इधर यहाँ पर आप देख पाऊगे, यह है पाकिस्तान उक्यूपाइट कश्मीर, यह कौँ सा रीजन है, यह रीजन वो है, जो कि पाकिस्तान ने इल्लीगल तरीके से कबजा रखा है, लेकिन है यह इंडिया का हिस्सा, यहाँ पे इसको गलगित बलतिस्तान कराम सजानते हैं, यह मैप थोड़ा पुराना है, ठीक है, ध्यानक न, समझाने के लिए यहाँ पर इसको यूज किया गया है, बट यहाँ पे जब आप लोग देखते हो न, तो इधर गलगित बलतिस्तान से यह रास्ता और उपर निकलता है, इस प्रकार से यह जो मैं आगे का ड्रॉ कर रहा हूँ, यह देखो, इस प्रकार से रास्ता जा रहा है उपर तक, चाइना का जो यह उपर वाला हिस्सा है न, यह है जिन्जियांग प्रोविंस, तो जिन्जियांग प्रोविंस से आता है यह रास्ता, और यह रास्ता ऐसे आता हुआ, और इधर से निकलता हुआ, और डिरेक्टली यहाँपे पाकिस्तान के Gwadar Port को connect कर देता है यही क्या है यही है चाइना-Pakistान economic corridor जो की चाइना को और पाकिस्तान को connect करता है चाइना का Zinjingyang region और पाकिस्तान का Gwadar बंदरगा या Gwadar Port ठीके ना तो यह चाइना-Pakistान economic corridor है तो इंडिया बहुत सम Da te I come out and s a मतलब, पहले दिन से ही ऑंड्या क्या अगेंस्ट में है अच्छा ऑनल आ अशर्क तो आपको गया दिकत है। मतलब, भारत को भारत क्या दिकत हो गया गईस्ट में तो अगेंस्ट में तो के अगेंस्ट में चाइना पाकिस्तान से पहली ले रखा है वह पैस लोग चुका नहीं पा रहे हैं तो अब सोचा इन दोनों पार हैं लेकिन पाकिस्तान तो सोचेगा यार हमें और पासा मिल जाएगा पाकिस्तान तो खुच हो जाएगा वाकई ऐसे हुआ है तो कि पाकिस्तान भी रेडी हो गया पाकिस्तान भी तैयार हो गया है कि किसी को लेकर पाकिस्तान तैयार हो गया है कि हाँ ठीक है हम लोग भी यहां पर क्या करेंगे एक third party को enter करेंगे चाइना भी ready हो गया है तो चाइना और पाकिस्तान दोनों मिलकर decide क्या है कोई तीसरा country आकर हमारे इस multi billion dollar को project को join करें पता है चाइना पाकिसन इक कोरिडर जो है 60 billion dollars का है इतना सारा पैसा invest किया जा रहा है तो अब यसी बात है इसमें चाइना का खुद का स्वार्थ है चाइना बिना स्वार्थ के कोई काम कर नहीं सकता ठीके न अब वो स्वार्थ क्या है न वो आगे मापको बताऊंगा इसके बारे में तो clear हो गया तो तीसरे country को include करने के बारे में चर्चा की गए क्योंकि अब पाकिस्तान की बसकी बात न कामाल ले हालात वैसी खराब है तो तीसरे country है कुछ पैसर ऐसा लगया investment वगरा करे पाकिस्तान को support मिले तो यहां पर काम आगे बनेगा clear हो गया तो चाइना पाकिस्तान economic corridor क्या है 3000 km का एक लंबा रास्ता है एक infrastructure project है जो कि चाइना के Xinjiang province को पाकिस्तान के गवाधर port से connect करत है कैसे highway, railway, pipelines के माधियम से यहां पर connect करने का बात करता है तो यह है चाइना-Pakistan economic corridor एक और बहुत important बात चाइना-Pakistan economic corridor ना belt and road initiative का ही हिस्सा है belt and road initiative वो initiative है जिसको 2013 में लाया गया था वो initiative यह है इसमें जो आप लोग orange वाली line देख रहे हो यह है एक नई silk road जो यह blue वाली line यह है maritime silk road यह gray वाली जो line देख रहे हो यह है चाइना-Pakistan economic corridor जिसको अभी हमने discuss क्या जो कि गौहादर पोर्ट से चाइना के जिंज्यांग प्रोविंस को connect करता है यह जो पूरा का पूरा हिस्सा देख रहे हो ना orange, blue, gray यह पूरा का पूरा चाइना का project है दुनिया भर को connect करता है यहाँ पर इस particular project से इसी को हम लोग Belt and Road Initiative बोलता है कैसे इसने प्रोजेट बना लिया कोलॉम्बो में यहाँ पर स्रिलंका में बहुत सारा investment किया हमबन दोता पोर्ट आज का टाइम पर 99 साल के लिए lease पर ले रखा है किराय पर ले रखा है तो यहाँ से यहाँ पर जी बूटी के अंदर पोर्ट डवलब कर चुका है जकारता में investment है मलीशा में investment है वेतना में investment है उसके बाद यहाँ अगे इतने सारी जगा पर investment करकरके इन देशों को अपने जाल में फसा फसा के नैने पोर्ट डवलब करके इस प्रकार से पूर अपरा व्यापार का रास् और इस corridor के अगेंस्ट में भारत खड़ावाए, तो भारत पहले दिन से ही belt and over initiative के खिलाफ और भारत नहीं यहाँ पर इस particular project को join नहीं किया है, ठीक है ना इतनी बात clear हो गई, यह मैं आपको बता दिया कि इसको 2013 में लॉंच किया था, इसका काम यह है कि लिंक किया जाए, पू करें, व्यापार करें, खूब सारा यहाँ पर अपना समान बेचे इन लोग को, यहाँ से raw material के लेकर आए, वहाँ पर development करें, तो बहुत सारा काम यहाँ पर चाहना के तुरू किया जा रहा है, तो यह है यहाँ पर एक चाहने की बहुत बड़ी strategy, clear हो गया, अब यह जो CPAC प पाओगे, कि अगर यह successfully implement हो पाता है, यानि एक success हो जाए है, चैना-Pakistan economic corridor, तो इससे Pakistan occupied Kashmir वाला जो region है, उस पर पाकिस्तान का दबडबा काफी हथ तक बढ़ जाएगा, ऐसा बोला जा रहा है, पाकिस्तान का दबडबा यहाँ पर काफी हथ तक बढ़ जाएगा, कौन से पाकिस्तान occupied Kashmir वाले पर जिसको हम गलकित बलतिस्तान के नाम से जानते हैं, ठीक है यह बात हो गई, उसकी बाद में, सबसे बड़ी बात आप देखोगे, चैना को एक full support मिलेगा, अगर यह successful हो जाए project तो चैना के मज़े आ जाएगे, क्यों, इस map में समझो, ऊपर चैना ह इदर इंडिया हुआ, अब इदर कुछ चैना, यहाँ पर भी poor develop कर चुका है, यह पैनामा कैनाल है, और यह इदर स्वेस कैनाल है, यह दो कैनाल आपको देख रहे हैं, तो चैना का रूल यहाँ पर भी देखने को मिलेगा, दुनिया भर में व्यापार करता है, इदर के करता है, कनाल एक रास्ता बना आया जाता है, हाथ से, एक्जाम्पल के तौर पर समझाता हूँ, इदर आफरीका हुआ, ठीक है, इदर यहाँ पर मेडिली इस्ट वाला रिजन हुआ, अब यहाँ पर बीच में यह पूरी जुड़ी भी हुआ करती थी, अब व्यापार करने इक लिए एक टाइम पे कहां से निकलना पड़ता था, यहां से निकल के घूम के आना पड़ता था अगर हमें उपर जाना है तो, या फिर हमें यहां जाना है तो भाई, यही से घूम के जाएंगे ना, तो इसके लिए क्या किया, सोचा भी एक शॉर्टकट बनाया जाए, यहां से बहुत टाइम लग रहा है, टाइम भी लग रहा है, पैसा भी लग रहा है, हर चीज लग रही है, तो इस सचा खुदा ही करती जहां पे, लेकिन इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, क्लियर हो गया तो स्वेस कनाल के बारे में आपको सारी information मिल चुकी है तो अच्छा बात यह थी कि यहाँ पे तो चाइना है ही उसके बाद में अगर इस प्रकार से ग्वादर पोर्ट तक यहाँ पे आ जाता है यानि कि यह जो पूरा का पूरा initiative है चाइना पाकिसान एक्रामिक कोरिडोर का अगर यह successfully implement हो जाता है तो इससे दिक्कत क्या है देखो दिक्कत यह है चाइना का दबदबा इस वाले region में भी बन जाएगा ठीक है ना दूसरा यहाँ पर क्या होगा इस प्रोजेक्ट के माद्यम से चाइना के जो string of pearl वाले initiative है इसको और जदे मजबूत ही मिल जाती है आपको बताओगा चाइना का एक initiative है string of pearl का यानि मोतियों की माला यहाँ पर चाइना ने बुन रखिये चारो तरफ जैसे गौादर पोर्ट यह हो गया यहाँ पर चाइना बैठाए जीबूटी में बैठाए केनिया में यहाँ पर पोर्ट बना दिया मौलदीस में investment कर दिया हममन्त होता पोर्ट इधर यहाँ पर पोर्ट हो गया मैनमार के अंदर बांगल देश का चिता गॉंग पोर्ट हो और भी बहुत सरे पोर्ट हो गया यहाँ पर सब जगे investment कर रखा है सभी जगह पर चाइना बैठा है तो चाइना ने एक मोतियों की माला बुंदी है इंडिया की अगेंस्ट में इसको string of pearl के नाम से हम लोग जानते हैं तो इसी string of pearl को और जादे मजबूत ही मिल जाती है इस इंडिया के लिए यह काफी बड़ा कंसर्न है ठीक है ना आते हैं नेक्स्ट इंपोर्टेंट आर्टिकल की तरफ अगले इंपोर्टेंट जो न्यूज है यह बिसिकली एक स्पीशी के बारे में है तो इसको आप लोग GSP3 एन्वोर्मेंट से रिलेट कर पाओगे क्या मोनार्क बटरफ्लाइस के बारे में डिस्कॉशन करेंगे तो हुआ क्या है यहाँ पर बोला गया है जो मोनार्क बटरफ्लाइए ना इसको ऑफिशली एंडेंजर कर दिया या यानि कि काफी खत्रे में यह प्रजाती जा चुकी है इस आर्टिकल को GSP3 से रिलेट कर तो माइगरेटरी मोनार्क बटरफ्लाइए यानि कि एक पर पर जगह से दूसरी पर जगह पर जाने वारी बटरफ्लाइए इसको इंडेंजर कर दिया गया आयूचन के अंदर तो जो रेड लेस्ट आती है आयूचन के फुल-फर्म क्या है इंटरनेशनल यूनीन फॉर पता चल जाती है, जैसे कि यहाँ पर आप कर सकते हो कि उसके जनसंक्या अच्छी खासी है, तो वो लीस्ट कंसर्ण में है, जनसंक्या थोड़ी सी खतम होने के कगार पर नियर थ्रेटेंड है, थोड़ी सी और खतम हो गई, थोड़ी सी और खतम हो गई, थोड़ी सी और खतम ह situation होती है जब 2-4 जानवरी बच्चे होते हैं और वो भी खतम हो गए तो मतलब वो जनसंक्या वो प्रजाती विलॉप तो चुकिये कॉलैप्स हो चुकिये आज की टैम पर दुनिया में वो प्रजाती बच्ची ही नहीं है ठीक है ना तो basically IUCN के अंदर endangered category के अंदर इस butterfly को डाल दिया गया यानि इस वाली category में तो अभी जनसंक्या बहुत खत्रे में है और अगर थोड़ी सी जनसंक्या और खतम होई तो critically endangered अगर वो भी खतम होई तो पूरी तरह से विलॉप तो जाएगी प्रजाती हमारे पूरे दुनिया से और इसको हम लोग बाद में जाना करेंगे कि हाँ monarch नाम का एक butterfly था तो butterfly है monarch तो इसकी एक सबी species है मदब ये बोसी के लिए monarch butterfly खुद एक सबी species है डॉनौस प्लैक्सिपस की दो ये butterfly बहुत लंब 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 travel करती है 4000 km के आप सपास खाया पर इसका traveling around देखने को मिल जाता है उसके बाद में बताया गया है कहां कर पाई जाती है जो species है ये औस्ट्रेलिया हवाई और इंडिया के अंदर देखने को मिलती है इस स्पीशी का 23-72% तक decline हुई है ये यहां पर एक concern वाली बात है ठीक है अब यहां पर होता क्या है इसको लेकर एक बहुत important बात है ये जो butterfly है ये यूनीक सा lifestyle फॉलो करती है ये जो breeding करते हैं यानि इनके अंदर जो reproduction हो रहा है breeding वगरा हो रही है वो एक particular plant पर होता है एक plant पर होता है milk weed के दिक्कत यह है कि इनकी breeding नहीं उपा रही है breeding नहीं उपा रही है जनसंख्या कैसे बढ़ेगी अब आप question पूछो कि breeding क्यों नहीं बढ़ पा रही है breeding इस लिए नहीं बढ़ पा रही है क्योंकि milk weed जो है ना इस plant को remove कर दिया जा रहा है farmers के थूँ फार्मर्स इस plant को remove कर दे रहे हैं हटा दे रहे हैं तो इस plant की संख्या कम हो रही है तो यहां पर इस तितली की जनसंख्या कम हो रही है ऐसा क्यों क्योंकि इस ही plant के ऊपर बैट कर यह लोग breeding करता है यह आपको plant देखने को मल जाएगा यह है milk weed का clear हो गया आगे आता है तो farmers यहां पे इस milk weed को खतम कर करने के लिए remove करने के लिए weidicide का इस्तमाल करता है weidicide क्या है यह basically weed killers है या pesticide मतलब मतलब कोई इन्होंने खेती करी उसका कुछ plants रही है उन्हें नहीं चाहिए ही वह farmers यहां पे इसको unwanted plant समझ रहे है तो इसको मारने के लिए weidicide कर देता है pesticide का इस्तमाल करता है यह plant मार द दूसरा क्या है कि जहां पे butterfly पाई जा रही है भाई deforestation हो रहा है पेड़ की घटाईये हो रही है उसकी वैसे वह पेड़ खतम हो जा रहे है प्लस यहां पर देख पाऊ कि development बहुत जादे हो रहा है शहर बंते चले आ रहे जंगल कटते चले चले जा रहे है यह भी concern है उसक की जनसंग्या काम हो गई है और यह current time पर IUCN की endangered category के अंदर आ गई है IUCN क्या हम आपको बताई चुका हूँ International Union for Conservation of Nature Nature को protection देने के लिए IUCN वर्क करता है यह हमें बताता है कि भाहिया एक awareness विलाता है यह हालात हो चुका है इस प्रजाती का इसको बचाने की आवशकता है ठ अर्रेडी जो time है वो basically 7 बचके 50 मिनट हो चुका है तो मुझे यहाँ पर अब इस वीडियो को रोकना होगा वरना इस आर्टिकल को समझाओंगा तो और टाइम लग जाएगा 5-10 मिनट और लग जाएगे तो इसकी वाज़े से वीडियो लंबा हो जाएगा और टाइम पर अ लेगे अभी बहुत सारी चीजे बागे पढ़ने के लिए वो सब आपको बताऊंगा वालकनों क्या है कैसे ब्राइज होता है वालकनों कैसे फटता है वालकनों को प्रकार यह सब कुछ यहाँ पर कल हम लोग कवर कर लेंगे पीडियाफ के अंदर यह थोड़ा सा सामय लग आज के लिए बाइ-बाइ-बाइ, have a nice day, thank you and Jai Hind!